आज हम देखेंगे पास्ट और प्रेजेंट टेंस का negative form हम कैसे बनाते हैं। बोर्ड परीक्षाओं में बार बार पूछा जाता है, टेंस को, लिखे हुए सेंटेंस को negative form में चेंज करिए। तो पहला सेंटेंस हम देख लेते हैं। पहला है हमारा I explain the lesson to him. यहाँ पर एक्सप्लेन्ड यूज किया गया है, यानी कि वर्ब का सेकेंड फॉर्म जो कि हमारा पास्ट टेंस है। तो इसका negative जो हम चेंज करते हैं तो आई और एक्सप्लेन का हमें negative में पास्ट इंडेफिनिट में did not use करना होता है और इसके साथ first form explain. I did not explain the lesson, the lesson to him. I did not explain the lesson to him, ये हमारा आंसर हो जाएगा। They flew the kite, flew भी वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, ये भी इसका भी आंसर होगा they did not, they did not fly, F L Y, first form लगा देते हैं, ये भी वन हो जाता है जब हम negative बनाते हैं तो। Did not fly the, fly the kite, ये हमारा आंसर हो गया। थर्ड हम देख लेंगे, India defeated Pakistan in 2012, same वही कंडीशन, वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज किया गया है, तो हमारा आंसर बन जाएगा India, India did not, did not लगाएंगे पास्ट इंडेफिनिट के लिए जब सेकेंड फॉर्म यूज किया जाता है, और डिफीटेड का डिफीट हो जाएगा, defeat first form Pakistan, Pakistan जो दे रहा है पाकिस्तान, वो पाकिस्तान हमारा रहेगा ही, पाकिस्तान इन 2012, 2012 जो दिया है वो हमारा रहेगा 2012। Panna lay her child on the bed, यहाँ पे हम देख रहे हैं Panna lay her child, ले जो है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, इसका सेकेंड फॉर्म होता है लेड, तो यहाँ पे हम फर्स्ट फॉर्म के लिए यहाँ पे यूज करेंगे, इसका आंसर होगा फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट इंडेफिनिट का वाक्य है, तो ये हो जाएगा आपका पन्ना, ये आपका वाक्य बन जाएगा Panna Does not, does not ले का फर्स्ट फॉर्म ही ले ही लगे। हाँ, एक चीज छुटा हुआ है, लेज, लेज लगा सकते हैं। Panna lays her child on the bed, तो पन्ना डज नॉट ले लगा दीजिए आप, lay her child, lay her child, lay her child on the, on the bed. तो ये जो फर्स्ट फॉर्म में आपका यूज हुआ है तो ये आपका डज नॉट आ गया यस के लिए, यस के लिए हमने डज नॉट यूज कर दिया। She left her purse on the table, तो ये हमारा वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, तो ये हमारा बन जाएगा, सेकेंड फॉर्म के लिए हम लगा देंगे सी और सी के साथ did not, थोड़ी अंधेरा आ जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। सी did not left, इसका फर्स्ट फॉर्म हो जाएगा leave, she did not leave her purse, she did not leave her purse on the table, on the table, on the table. My teachers are pleased with me, इसका negative हम बनाएंगे। यहाँ भी आर के बाद पैसिव वॉइस में थर्ड फॉर्म यूज हुआ है, तो पैसिव वॉइस में हम हमेशा थर्ड फॉर्म ही लगाते हैं। माई टीचर्स आर के बाद नॉट लिख देंगे, आर नॉट प्लीज्ड का प्लीज्ड ही रहने देंगे, प्लीज्ड विथ मी, ये आपका negative में सेंटेंस बन जा रहे हैं। सी केम लेट स्टडी, यहाँ भी सेकेंड फॉर्म लगाया गया है तो did not हो जाएगा। She did not, she did not came का यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं negative बनाते समय, did not के साथ first form. Come late, come late, yesterday का स्टडे ही आप लिख देंगे, सेम स्पेलिंग, कोई दिक्कत नहीं है। Did not late yesterday. He bought this house last year, तो ये आपका बन जाएगा, ये हम बना सकते हैं he did not buy, did not buy, buy this house, this house last year, last year, तो ये आपका negative में चेंज हो गया। We carried out your order, तो ये हमारा सेंटेंस बन जाएगा वी, हाँ, did not carry, did not carry, did not carry out, Your order, your order. तो ये आपका negative सेंटेंस बन गया। The two brothers quarrelled over the ancestral property. तो क्वारल्ड ये भी पास्ट टेंस में है, इसका आंसर हो जाएगा the two brother, the two brother brothers did not quarrel, did not negative बना रहे हैं इसका, क्वारल, क्वारल हो जाएगा, क्वारल्ड हट जाएगा, over, over the ancestor, ancestral यानी कि पूर्वजों की संपत्ति, विरासत में मिली हुई प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी। तो इस प्रकार हमने देखा कि किस प्रकार we to का यूज होने पे negative बनाते समय did not plus V one, V two का did not plus V one, did not plus V one, present tense का does not plus V one, verb का फर्स्ट फॉर्म, पास्ट टेंस का did not plus V one, are not plus pleased, did not plus come, did not first form, did not first form और did not के साथ फर्स्ट फॉर्म। तो मोस्टली पास्ट इंडिफिनिट में हमने did not के साथ फर्स्ट फॉर्म का यूज करके negative सेंटेंस बनाए हैं। तो ये हमारे did not के साथ जब हम बनाते हैं तो फर्स्ट फॉर्म का ही यूज करके बनाते हैं। तो ये सारे सेंटेंस हमारे did not के साथ बनाए गए हैं जो कि फर्स्ट फॉर्म में यूज किए गए हैं। तो पास्ट और प्रेजेंट इन दोनों टेंस में यूज किया गया है। फिर अगले एक्सरसाइज को हम सॉल्व करेंगे। ये पास्ट और प्रेजेंट टेंस का हमारा यूज किया गया था जो बना है एक्सरसाइज, इसको कह सकते हैं एक्सरसाइज नंबर वन है जो अफर्मेटिव सेंटेंस का negative बना। ये हमारा अफर्मेटिव है, अफर्मेटिव सेंटेंस है जिसका हमने negative बनाया। negative, negative अफर्मेटिव को हमने negative में बदल दिया। यह अफर्मेटिव से negative बनाने के पैटर्न थे। फिर बनाएंगे हम लोग अगले सेंटेंस को। अफर्मेटिव negative बनने के बाद अगले सेंटेंस का हम फिर एनालिसिस करेंगे, देखेंगे किस प्रकार बनते हैं।